सो याकूब की पत्री से सीखेंगे। याकूब जो थे वो प्रभु यीशु मसीह के आ, भाई थे। उन्होंने इस पत्री को लिखा और वो एक यरूशलेम की एक कलीसिया के अगुए थे। वो एक ऐसी कलीसिया के अगुए थे जो उस समय का पहला समूह था और वो यहूदी लोग थे जो जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया था एक उद्धारकर्ता के रूप में। तो यहूदी मसीहियों के बीच में जो याकूब थे वो सेवा किया करते थे और एक मजबूत अगुए के रूप में वो वहाँ पर उस सेवा के, यरूशलेम की पहली कलीसिया के अंदर सेवा के लिए वो खड़े हुए। इतिहास उनके बारे में बताता है कि वो एक बहुत ही निपुण अगुवे थे, बहुत ही समर्पित अगुवे थे और ऐसे बताया जाता है कि वो इतनी प्रार्थनाएं किया करते थे कि उनके घुटने जो हैं वो ऊंट के जैसे हो गए थे। ऐसा कहा जाता है उनके बारे में, ऐसा बताया जाता है। याकूब उन लोगों को लिखता है जो यहूदी समूह में से विश्वास में आए थे, यीशु मसीह को जिन्होंने ग्रहण किया था, और ऐसे समूह को लिखता है जो समूह एक दुख में से होकर जा रहा था, सताव में से होकर जा रहा था। हम ये देखते हैं प्रेरितों की किताब के अंदर कि स्तिफनुस की मृत्यु के बाद में जो सताव आया स्तिफनुस के समय से, उसके बाद से प्रेरितों की किताब में हम देखते हैं कि उस सताव के बाद में सारी जो कलीसियाएं थी, वो जितने भी विश्वासी लोग थे वो सारे तितर बितर हो गए, सारे इधर उधर फैल गए। और बाइबल बताती है जहां पर वो गए थे वहां पर उन्होंने कलीसिया को स्थापित किया, लेकिन वो सताव जो था वो अभी भी उनके जीवन से खत्म नहीं हुआ था। एक तो रोमी साम्राज्य की सरकार वहां पे थी, रोमी साम्राज्य के जो नियम कानून बहुत टफ थे। रोमी साम्राज्य की वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान थे, बहुत ज्यादा उनको सताया जाता था। दूसरा, उस समय पर बहुत बड़ा अकाल पड़ गया। जब वो लोग इधर तितर बितर हुए सताव की वजह से, उसी समय एक बहुत बड़ा अकाल भी पड़ा जिसकी वजह से उनको बहुत दरिद्रता का सामना करना पड़ा, बहुत भूख भूख का सामना करना पड़ा। उसी बीच में जो आ, यहूदी, जो अन्य यहूदी लोग जो थे, जो विश्वास में नहीं थे, जो यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते थे, वो यहूदी लोग भी इन मसीही यहूदी लोगों के ऊपर सताव करने लगे, उनको सताने लगे, उनको दुख देने लगे। सो कई तरह की बातें थी, चारों ओर से ऐसी परिस्थिति थी कि उनको आ, सताव, उनको दुख ही दुख सहना पड़ रहा था। रोमी सरकार की वजह से, उन यहूदी धनवानों की वजह से जो यीशु को नहीं जानते थे, और अकाल की वजह से। तो एक ऐसी परिस्थिति में वो लोग जी रहे थे जहां पर बहुत ज्यादा दुख, बहुत ज्यादा पीड़ा का उन्हें सामना कर, करना पड़ रहा था। याकूब उनको लिखता है कि उनको सांत्वना देने के लिए, उन्हें हिम्मत देने के लिए, उनको वो सिखाना चाहता है इस पत्री के द्वारा कि इस संघर्ष के मध्य हमें एक मसीही को, एक उस व्यक्ति को जो प्रभु को अपना उद्धारकर्ता मान चुका है, उस व्यक्ति को संघर्ष के बीच में किस प्रकार अपने जीवन को जीना चाहिए।
किस प्रकार का रवैया होना चाहिए जब हमारे जीवन के अंदर संघर्ष आता है, प-, परेशानी आती है, पीड़ा आती है। इन बातों को याकूब जो है उन मसीहियों को सिखाना चाहता है जो सताव के मध्य से होकर गुजर रहे थे, जिन्हें विभिन्न परीक्षाओं का सामना करना पड़ रहा था। और ये पत्री आज हम तक पहुँची है। वही परीक्षाएँ, वही सताव, अलग-अलग तरह की बातें हमारे जीवन में भी आती हैं। अलग-अलग तरह की, अ, समस्याओं का सामना हम भी अपने जीवन में करते हैं। अनेक पीड़ाओं का सामना हर रोज हम अपने जीवन में करते हैं। आज हम इस पत्री के द्वारा सीखेंगे कि हमें पीड़ाओं के मध्य, परीक्षा के मध्य हमारा रवैया कैसा होना चाहिए। हमारे जीवन में जो परीक्षाएँ आती हैं, याकूब बताता है वो क्यों आती हैं। परीक्षाएँ, उद्देश्य और प्रतिफल। हमारे जीवन में जो परीक्षाएँ आती हैं उनका उद्देश्य क्या है याकूब बताता है, और उन, उस परीक्षाओं का प्रतिफल हमारे जीवन में कैसा दिखता है वो वहाँ पर दिखाना चाहता है। तो आइए हम शुरू करते हैं। याकूब अध्याय एक से हम पढ़ेंगे और पहला पद में पढ़ के आपको सुनाता हूँ। ध्यान से सुनिए, अपनी बाइबल को आप साथ में रखें। लिखा है अध्याय एक में पद एक में, परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास, हालेलुया, परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब की ओर से उन बारह गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं नमस्कार पहुँचे। मैंने क्या बोला था कि याकूब कौन है? कौन है याकूब? आप बोलिए ना प्लीज, याकूब कौन है? आवाज साफ नहीं आई। प्रभु यीशु मसीह का भाई है याकूब। कौन है? प्रभु यीशु मसीह का भाई है याकूब। लेकिन जब ये याकूब उन मसीहियों को लिखता है, अपने आप को क्या कहता है? परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब। हालेलुया। वो अपने आप को प्रभु यीशु मसीह का दास कहता है, अपने आप को भाई करके वहाँ पर अपने आप को प्रकट नहीं करता। याकूब उस समय विश्वास में नहीं आया था, उस समय परमेश्वर को, प्रभु यीशु मसीह को उसने नहीं पहचाना था जब वो संसार में थे। उन्होंने प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर के रूप में तब पहचाना जब यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा हो गए थे। पुनरुत्थान के बाद में उन्होंने परम-, प्रभु यीशु मसीह के ईश्वरत्व को देखा। उन्होंने जान लिया कि ये परमेश्वर का पुत्र है। हालेलुया। अपने आप को प्रभु यीशु मसीह का दास कहता है। एक भाई था, उसको पूरा अधिकार है कि वो अपने आप को एक भाई के तौर पे दिखा सकता है कि मैं यीशु मसीह का भाई हूँ। उसको अधिकार है, वो दिखा सकता है। लेकिन किस चीज ने उसको दास बनने के लिए मजबूर कर दिया? कौन सी वो बात थी जिसने अब उसके भाई को, यीशु मसीह के भाई को यीशु का दास बनने के लिए तैयार कर दिया?
हालेलुया। वो कौन सी बात थी? वो बात ये थी कि याकूब ने यीशु को पहचान लिया कि ये वही यीशु है जिसके बारे में यशायाह भविष्यद्वक्ता ने कहा है कि तुम्हारे लिए एक, अ, मेमना, अ, तुम्हारे लिए एक बेटा दिया जाएगा। उसने पहचान लिया कि ये वही मसीह है जिसके बारे में एक हजार साल पहले दाऊद ने कहा कि तुम्हारे लिए एक मसीह आएगा, तुम्हारे लिए एक बेटा दिया जाएगा। याकूब ने पहचान लिया कि यीशु मसीह मेरा भाई नहीं, यीशु मसीह सृष्टिकर्ता परमेश्वर है। हालेलुया। यीशु मसीह कौन है? यीशु मसीह सृष्टिकर्ता परमेश्वर है। और इसी बात ने उसको उसका दास बनने के लिए तैयार कर दिया। हालेलुया। याकूब ने जान लिया यीशु वो परमेश्वर है जो संपूर्ण मानव जाति के लिए, किसके लिए? संपूर्ण मानव जाति के लिए अपने स्वर्गीय सिंहासन को छोड़कर इस धरती के ऊपर आ गया। क्यों आना पड़ा उसको? उसने पहचान लिया क्योंकि संसार पाप में पड़ा हुआ है। क्यों आना पड़ा प्रभु यीशु मसीह को? क्योंकि संसार पाप में पड़ा हुआ है। ये सृष्टि वैसी नहीं है जैसी परमेश्वर ने बनाई थी। हम उत्पत्ति के अंदर देखते हैं परमेश्वर ने सृष्टि की रचना की और उसको कहा अच्छा है, अच्छा है, बहुत अच्छा है। लेकिन क्या यह सृष्टि आज ऐसी दिखाई देती है कि हम इसे कह सके कि बहुत अच्छी है? क्यों नहीं कह सकते? क्या कारण है कि आज हम नहीं कह सकते कि सृष्टि बहुत अच्छी है? क्यों इस सृष्टि का रूप बदल गया? क्यों ये वैसी नहीं रही जैसे परमेश्वर ने इसको बनाया था? बताइए। क्योंकि इस संसार के अंदर पाप आ गया, इस संसार के अंदर पाप आ गया और संसार को तब्दील करके रख दिया। इस संसार के अंदर हम रोज, आप देखिए न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप न्यूज़ देखते हैं टीवी पर, हर रोज ऐसी वारदातें होती हैं जिनको सुन के आपके अंदर नफरत पैदा हो जाती है, आपके अंदर एक जलन पैदा हो जाती है। कोई किसी किसी को मारते वक्त किसी के हाथ नहीं कांपते, किसी का बलात्कार करते वक्त किसी के हाथ नहीं कांपते, छोटे बच्चियों के ऊपर किसी को दया नहीं आती। आज इंसान को जब मारता है उसको उसके हाथ नहीं कांपते। कारण क्या है? क्यों वो दया नहीं है इंसान के अंदर? क्यों किसी को किसी को मारते वक्त दया नहीं आती? कारण, कारण क्या है? क्योंकि उनकी आत्माएँ मरी हुई हैं। क्या कारण है? आत्माएँ मरी हुई हैं।
परमेश्वर के साथ नाता नहीं है, उनका संबंध नहीं है, परमेश्वर से दूरी है। परमेश्वर ने जिस स्वरूप में उनको बनाया था वो भ्रष्ट हो चुका है पाप के कारण। इंसान को परमेश्वर के रास्ते पर चलना अच्छा नहीं लगा, उसको पाप के रास्ते पर चलना अच्छा लगा, क्योंकि पाप करने में मजा आता है। इंसान ने पाप के रास्ते को चुना। पाप के रास्ते पर चलने के कारण इंसान जो पहले परमेश्वर के साथ एक संगति में रहता था, एक अदन की वाटिका में रहता था, और लिखा है कि परमेश्वर आता था उनसे मिलने के लिए, उनसे संगति करने के लिए। हालेलुया। परमेश्वर ने हमें बनाया था कि वो हमारे साथ संगति करे। परमेश्वर ने हमें बनाया था कि हम उसके स्वरूप को इस संसार के अंदर बढ़ाएं, लेकिन पाप के कारण सब कुछ तहस नहस हो गया। पूरे संसार के अंदर पाप आ गया। और पाप रोमियो 3:23 में लिखा है, सबने पाप किया है। ऐसा नहीं कि किसी एक व्यक्ति ने, किसी ने एक ने नहीं किया है, बाकियों ने किया नहीं, सबने पाप किया है। बाइबल इस प्रकार बताती है। रोमियो की किताब में ऐसे लिखा हुआ है कि पाप की मजदूरी मृत्यु है। पाप की मजदूरी क्या है? पाप की मजदूरी मृत्यु है, मौत है। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये वो उस मौत की बात नहीं हो रही जब एक इंसान अपने शरीर को छोड़ देता है, उस मौत की बात नहीं हो रही। ये उस मौत की बात हो रही है जब इंसान की आत्मा परमेश्वर के सामने जाती है और उसके पाप उसको नरक की ओर धकेल देते हैं, अनंत काल के लिए वो नरक के अंदर जलता है। उस मौत की बात यहां पर हो रही है। पाप की मजदूरी नरक है। क्या है? पाप की मजदूरी नरक है। प्रभु यीशु मसीह इस पाप की मृत्यु से बचाने के लिए ही संसार में आए। हालेलुया। ताली बजा सकते हैं परमेश्वर के लिए। प्रभु यीशु मसीह इस नरक की मौत से बचाने के लिए इस संसार के अंदर आए। इस संसार में, पापी संसार में उन्होंने जन्म लिया। हालेलुया। क्योंकि हम किसी भी रीति से अपने पापों से छुटकारा नहीं पा सकते थे। हमारे पास कोई रास्ता नहीं था जिसको अपना के हम अपने पापों से बाहर आ सके। बाइबल के अंदर लिखा है कि एक पवित्र मनुष्य का लहू बहना जरूरी है। जब किसी पवित्र मनुष्य का लहू तुम्हारे लिए, मानव जाति के लिए बहेगा, तब वो पापों से मुक्ति पाएंगे, तब उनका उद्धार होगा, तब उनका छुटकारा होगा। लेकिन बाइबल कहती कोई भी पवित्र नहीं है। क्या आप में से कोई कह सकता है कि मैं पवित्र हूं?
मैं भी नहीं कह सकता, कोई नहीं कह सकता कि मैं पवित्र हूं। जब कोई संसार में पवित्र नहीं है तो कौन मानव जाति के पापों के लिए अपना बलिदान देगा? इस संसार के अंदर कोई नहीं था जो इस संसार के पापों के लिए अपने बलिदान को दे और इस मानव जाति को उस पाप के जाल से छुड़ाए जो इन्हें नरक की ओर धकेल रहा है। इंसान के पास कोई रास्ता नहीं था। इंसान परमेश्वर के पास पहुंचने में असफल था। इंसान परमेश्वर के पास नहीं पहुंच सकता था, इसलिए परमेश्वर खुद इस संसार के अंदर आ गया। हालेलुया। परमेश्वर खुद इस संसार के अंदर आ गया प्रभु यीशु मसीह के रूप में। यही बात याकूब के हृदय को परिवर्तित करती है। हालेलुया। वो इस संसार में आया आपके और मेरे पापों के लिए, और उसने अपने पाप, हम, हमारे पापों को उसने अपने ऊपर ले लिया, अपने कंधों पे उसने हमारे पाप के क्रूस को उठा लिया। जो सजा हमें मिलनी चाहिए थी वो सजा प्रभु यीशु मसीह ने अपने ऊपर उठा ली। वो दुख, वो दर्द, वो पीड़ा जो हमें मिलनी थी वो प्रभु यीशु मसीह ने अपने ऊपर उठा ली। उन्हें एक बड़े दुख का सामना करना पड़ा। बाइबल कहती पवित्र मनुष्य का लहू बहना जरूरी है हमारे उद्धार के लिए। वो लहू किसी और इंसान ने नहीं दिया, इतिहास गवाह है। यीशु मसीह ने हमारे पापों को अपने ऊपर उठाया और उसको कहा, ऐसा लिखा है बाइबल के अंदर कि उसको कोड़े मारे गए। जो सजा हमें मिलनी थी वो यीशु मसीह ने उठाई और उनको क्रूस पर टंगा दिया गया। क्रूस पर अपनी जान को उन्होंने कुर्बान कर दिया आपके लिए और मेरे लिए। तीन दिन वो कब्र के अंदर रहे। स्वर्ग का परमेश्वर जो स्वर्ग में विराजमान था, जिसके सामने स्वर्गदूत अपना मुंह ढक के उसको बोलते हैं सेनाओं के यहोवा पवित्र पवित्र पवित्र, जिसकी महिमा चौबीसों घंटे स्वर्गदूत करते रहते थे, वो सिंहासन प्रभु यीशु मसीह छोड़कर इस संसार में आकर हमारे लिए कुर्बान हो गए और एक पत्थर की कब्र में रहे। इंसान की बनाई हुई एक पत्थर की कब्र में रहे, हमारे लिए मर गए। लेकिन जो मर गए वो परमेश्वर ही कैसा? आपके लिए खुशखबरी है, वो ये है कि यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हो गया। हालेलुया। यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हो गया। हालेलुया।
अब हम क्या करें? बाइबल कहती है जब हम उस पर ईमान लाते हैं, जब हम अपना जीवन उसे देते हैं, जब हम उसको उस पर विश्वास करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह मैं पापी हूं और मुझे उद्धार देने की सामर्थ्य सिर्फ आप रखते हैं, हमें विश्वास करता हूं कि आपने मेरे लिए क्रूस की मार सही है, कोड़ों की मार सही है, जो दुख मुझे उठाना चाहिए था वो तूने उठाया है। प्रभु मैं विश्वास करता हूं कि मेरे पापों की क्षमा रख देने की सामर्थ्य सिर्फ तेरे पास है, इसलिए मैं अपना जीवन तुझे देता हूं और आपको अपना जीवन का उद्धार करता स्वीकार करता हूं। जब हम इस प्रकार परमेश्वर के सामने आते हैं, जब हम इस प्रकार प्रार्थना करते हैं, हमारे पाप जो हमारे जन्म से, जो अपनी माता के गर्भ से लेकर हम पैदा होते हैं, वो पाप जो जिंदगी भर हमने किए हैं, वो पाप हमारे ऊपर से हट जाते हैं यीशु के नाम से। हालेलुया। परमेश्वर हम सबसे प्रेम करता है और उसने हमारे उद्धार की बुनियाद अपने लहू से रखी है। उसने हमें छुड़ाया है, वो हमसे प्यार करता है। हालेलुया। जब वो यहाँ पर लिखता है कि यीशु मसीह के दास, वो अपने आप को दास बताता है क्योंकि उसने यीशु को परमेश्वर के रूप में पहचान लिया है, यीशु को उद्धारकर्ता के रूप में पहचान लिया है, उसने यीशु को सृष्टिकर्ता के रूप में पहचान लिया है। जब उसने यीशु को इतनी करीबी से पहचान लिया, तब उसका रवैया ऐसा था कि वो अपने आप को अब उसका भाई कहने के बजाय उसका दास कहता है। हालेलुया। यहां पर जो दास जो शब्द है उसका मतलब है गुलाम। ड्यूलोस शब्द यहां पर आया है, उसका मतलब है गुलाम। अपने आप को यीशु का गुलाम कहता है क्योंकि उसने उसको नजदीकी से पहचान लिया। भाइयों और बहनों, प्रभु यीशु मसीह को हमने भी जाना है। किस किसने जाना है? याकूब ने प्रभु को पहचान लिया। उसका रवैया ये था कि वो अपने आप को दास कहता है। अगर आप कहते हैं कि मैंने यीशु को पहचान लिया, मैंने यीशु को जान लिया, तो आपका और मेरा रवैया कैसा है? क्या हमारा रवैया एक दास का रवैया है? क्या हमारा रवैया, हमारा व्यवहार क्या एक गुलाम का रवैया है? यीशु मसीह ने भी एक दास के रूप में आकर इस संसार में हमारी सेवा की। जब आपने मसीह को जान लिया है, अपने आप से पूछिए, मैंने क्या मैंने यीशु का, क्या मैंने अपने आप को यीशु का दास बनाया है?
अपने आप से एक सवाल पूछ सकते हैं। हालेलुया। इस बात ने उसको दास बना दिया। हालेलुया। उसने अपनी आन बान शान को साइड में रख दिया। उसको पता है कि मैं यहूदी हूँ, व्यवस्था के अनुसार मेरा उद्धार नहीं हो सकता, ना तो कर्मों से मेरा उद्धार हो सकता है। इसलिए उसने अपनी आन बान शान, उस और उस शान को और उस व्यवस्था को जो पुराने नियम की थी उसको साइड में रख दिया। अपने भाई होने के अधिकार को उसने साइड में रख दिया और अपने आप को बोला, मैं दास हूं, मैं गुलाम हूं। क्या हमने अपने उन बातों को जो समाज में हमारी एक पहचान को बताती है कि मैं कुछ हूं, क्या आपने उसको साइड में रखकर अपने आप को एक यीशु के दास के रूप में प्रदर्शित किया है? आपके लिए एक सवाल है, मेरे लिए एक सवाल है। हालेलुया। उसी यीशु पर विश्वास करने वाले इन यहूदी भाइयों को याकूब लिखता है जो नाना प्रकार की परीक्षाओं से होकर, सताव से होकर, दुख से होकर गुजर रहे थे। और हम देखते हैं याकूब उनको किस प्रकार लिखता है। पद दो में इस प्रकार लिखा है, हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ो। हालेलुया। हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ो तो इसे बड़े आनंद की बात समझो। हालेलुया। यहां पर एक बात जो लिखी पद दो में इस प्रकार लिखी, हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की, यहां पर यह नहीं लिखा कि अगर तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ो। अगर में और जब में फर्क क्या है? अगर मतलब शायद तुम परीक्षाओं में पढ़ोगे, अगर जब आएगा तो क्या, क्या आएगा इसका मतलब शायद जब तुम परीक्षाओं, तुम्हारी जब परीक्षा आएंगी वो, लेकिन वो इस प्रकार नहीं लिखता। अगर शब्द नहीं वहां पर लिखा है जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पढ़ो। हालेलुया। वो उनको सिखाना चाहता है कि हमारे जीवनों में परीक्षाएं जरूर आएंगी। हालेलुया। हमारे जीवनों में परीक्षाएं जरूर आएंगी। याकूब उन तितर बितर हुए उन मसीही लोगों को सिखा रहा है, तुम जो दुख और पीड़ा से होकर गुजर रहे हो, तुम जो अनेकों संघर्षों का सामना कर रहे हो, याद रखो हमारे जीवनों में परीक्षाएं आएंगी। बाइबल हमें यह नहीं सिखाती कि हमारे जीवनों में परीक्षाएं नहीं आएंगी। बाइबल हमें सिखाती परीक्षाएं आएंगी। आपको YouTube पे मिल जाएंगे बहुत सारे ऐसे लोग जो आपको कहेंगे अगर तुम यीशु में आओगे तुम्हें आशीष मिलेगी, अगर तुम यीशु में आओगे तुम्हें धन मिलेगा, अगर तुम यीशु में आओगे तुम्हारा वीजा लग जाएगा, अगर तुम यीशु में आओगे तुम्हें गाड़ियां मिल जाएंगी, तुम्हें चंगाइयां मिल जाएंगी। परमेश्वर देता है, लेकिन वो सारी आशीषें कांटों पर चल के मिलती हैं।
हालेलुया। परमेश्वर हमें आशीष देता है, लेकिन ये बात भी सत्य है कि परीक्षाएँ हमारे जीवनों में कभी नहीं थमेंगी। हालेलुया। याद रखिए, बोलिए, हमारे जीवनों में परीक्षाएँ जरूर आएँगी। हालेलुया। ये कभी मत सोचना कि हमारे जीवन में बहुत स्मूथ होगा, बहुत मीठा मीठा होगा, बहुत सुहावना होगा। नहीं, बाइबल साफ साफ बताती है परीक्षाएँ आएँगी हमारे जीवन में, मसीही जीवन में, उन लोगों के जीवन में जो प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अपनाए हुए हैं, परीक्षाओं का सामना हमें करना पड़ेगा। हालेलुया। बाइबल ये बताती है। यूट्यूब पर आपको ये बात नहीं मिलेगी, यूट्यूब पे सिर्फ आशीषों की बात मिलती है, लेकिन बाइबल जो कहती है वो यही है, हमें अनंत काल की आशीषें मिलेंगी, लेकिन हमें अपने जीवन में परीक्षाओं का सामना भी करना पड़ेगा। हालेलुया। हमारे जीवनों में परीक्षाएँ आनी आएँगी, जरूर आएँगी। प्रेरितों के काम 14:22 में हम पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। इस प्रकार लिखा है प्रेरितों की किताब उसका अध्याय 14 वचन 22 में इस प्रकार लिखा है, और चेले चेलों के मनों को स्थिर करते और विश्वास में स्थिर बने रहने के लिए यह कहकर प्रोत्साहित करते रहे, हमें बड़े क्लेश उठाकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना है। हालेलुया। बाइबल में साफ लिखा है कि उनके मनों को वो इस प्रकार उत्साहित करते थे कि वो विश्वास में स्थिर रहें, कि ध्यान रखो, याद रखो कि हमें बड़े कलेश उठाकर स्वर्ग राज्य में प्रवेश करना है। हमारे जीवनों में अनेकों परीक्षाएँ आएँगी और यहाँ पर साफ लिखा है कि नाना प्रकार की परीक्षाएँ आएँगी, अनेकों प्रकार की। कभी ऐसा लगेगा कि अभी तो पता नहीं क्या हो रहा है, एक चीज सही हुई नहीं है, उससे पहले दूसरी आके खड़ी हो गई, ये चीज सही नहीं हुई है, एकदम से ये और दुख का पहाड़ और हमारे जीवन में टूट गया है। परीक्षाएँ हमारे जीवन में आएँगी। हालेलुया। लेकिन वो कहता है कि हमें परीक्षाओं को आनंद से पार करना है, आनंद के साथ पार करना है। आप बोलोगे कि परीक्षाएँ आएँगी, दुख होगा, पीड़ा होगी, अब इनको आनंद के साथ कैसे पार करें? ये कैसी बात है? क्या हम दुखों में आनंद मना सकते हैं? पिछले उसमें सीखा है, फिलिप्पियों की पत्री हम सीख रहे थे, क्या कहता है पौलुस उसमें?
आनंदित रहो। यहाँ पर भी वो आनंद की बात करता है। हमें परीक्षाओं को आनंद से पार करना है। हालेलुया। हमें आनंद के साथ उनका सामना करना है, ये जानते हुए कि हमारा पिता हमें गिरने नहीं देगा। कुरिन्थियों की किताब में लिखा हुआ है, पहले कुरिन्थियों, कि वो तुम्हें इतनी परीक्षाएं तुम्हारे जीवन में नहीं आने देगा कि वो तुम्हारे सहने से बाहर हो, वरन वो तुम्हें उनसे निकलने का सामर्थ्य भी देगा। हालेलुया। परीक्षाएं हमारे जीवन में जरूर आएंगी, हमें परीक्षाओं को आनंद से पार करना है, ये ध्यान में रखते हुए कि मेरा परमेश्वर पिता मेरे साथ है। हालेलुया। परीक्षाएं हैं, दुख है, पीड़ा है, लेकिन यीशु आपके साथ खड़ा है। मत्ती आठ तेईस सत्ताईस, लूका आठ बाईस से पच्चीस, मरकुस चार पैंतीस से इकतालीस में हम एक बात को सीखते हैं। एक, एक घटना है, आंधी को शांत करने वाली घटना। यीशु ने आंधी को शांत किया। चेले कहीं से आ रहे थे, प्रभु यीशु मसीह भी उस नाव के अंदर थे, वो, अ, सो रहे थे। चेले जब झील के बीच में पहुंचे, एकदम से बहुत बड़ा तूफान आया और वो डर गए और बोलने लगे कि हम आज तो नाश हो जाएंगे। प्रभु यीशु मसीह को पुकारने लगे। प्रभु यीशु मसीह आए, उन्होंने भीड़ को, उस तूफान को शांत किया, हुक्म दिया और वो थम गया। हालेलुया। हमारा परमेश्वर प्रकृति के ऊपर अधिकार रखने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। और यीशु ने कहा कि तुम्हारा विश्वास जो है एक अल्प विश्वास है। वो लोग डर गए, इसके बावजूद कि उन्होंने अनेकों अद्भुत कार्य प्रभु यीशु मसीह के देखे थे। इतने समय से यीशु के साथ रह रहे हैं, यीशु के द्वारा अद्भुत काम भी देखे। हाल ही उन्होंने पांच हजार लोगों को खाना खिलाते हुए देखा। लेकिन जब ये परीक्षा इनके जीवन में आ गई, ये डर गए और ये भूल गए कि वो परमेश्वर हमारे साथ है जो अद्भुत कार्य करने वाला है, जो बीमारियों पर, जो सृष्टि पर, जो प्रकृति के ऊपर अधिकार रखता है। ये भूल गए। हम अपने जीवन में जो परीक्षाएं हैं उनसे संघर्ष हम तब करते हैं जब हम अपने उद्धारकर्ता की ओर कम देखते हैं और अपने जीवन में आने वाले संघर्षों की ओर ज्यादा देखते हैं। तब हम उनसे संघर्ष, तब हम दुख उठाते हैं। ऐसी परिस्थिति में हम किसी भी परीक्षा को आनंद के साथ पार नहीं कर सकते। याद रखिए, प्रभु यीशु मसीह हमारी नाव में हमारे साथ है। हालेलुया। हमारे जीवनों में संघर्ष है, लेकिन याद रखिए प्रभु यीशु मसीह हमारे हाथ को थामे हुए हैं, वो हमें गिरने नहीं देगा। जब जीवन में परीक्षाएं आती हैं, उसके आनंद के साथ पार कीजिए, धन्यवाद दीजिए परमेश्वर को। हालेलुया। धन्यवाद कि प्रभु तू मेरे साथ है। धन्यवाद कि तूने मुझे इस, इस पीड़ा के अंदर, इस परीक्षा के अंदर मुझे गिरने नहीं दिया। हालेलुया।
एक पति पत्नी कहीं से आ रहे थे, उनकी शादी हुई उसी दिन, न्यूली मैरिड कपल थे वो। चर्च में से निकले, सारा फंक्शन खत्म होने के बाद में एक नाव के अंदर बैठ गए। नाव के अंदर बैठकर वो एक झील को पार कर रहे थे अपने घर जाने के लिए। दूल्हा बड़ा खुश था क्योंकि उसकी आज शादी हुई है, दुल्हन भी बहुत खुश है। हालेलुया। जब वो बीच में पहुंचे, अचानक से बहुत तगड़ा तूफान आ जाता है, बहुत तेज तूफान आ जाता है और दुल्हन डर जाती है। और दूल्हा, लेकिन दूल्हे की जो मुस्कुराहट थी, जो आनंद था, वो बरकरार था। दुल्हन बोलती, क्या तुझे डर नहीं लगता कि आन, इतनी तेज तूफान आया हुआ है, पानी भी अंदर आ रहा है, हमारी नाव वो डोल रही है, हम डूब जाएंगे, क्या तुम्हें डर नहीं लग रहा? दूल्हे, दूल्हा उठा और उसके बगल में तलवार रखी थी, उसने उठाई और अपनी पत्नी की गर्दन पे लगा दी। अपनी पत्नी की गर्दन पे लगा दी। उससे पूछा, क्या तुम्हें डर लग रहा है? उसने बोला, मैं क्यों डरूं, मुझे डर क्यों, क्यों लगेगा, मैं जानती हूं कि तुम मुझसे प्यार करते हो, तुम मुझे नहीं मारोगे। दूल्हे ने कहा, मैं भी विश्वास करता हूं कि मेरा परमेश्वर मुझसे प्यार करता है, वो मुझे गिरने नहीं देगा, वो मुझे डूबने नहीं देगा, वो मुझे नाश नहीं होने देगा। हालेलुया। जीवन के अंदर जब परीक्षाएं आती हैं, परमेश्वर के हाथ को थामते हुए प्रार्थनाओं के साथ, आनंद के साथ उनका सामना कीजिए। हालेलुया। जब हम परीक्षाओं को आनंद के साथ पार करते हैं, हम अपने सच्चे विश्वास का प्रमाण देते हैं। हम अपने सच्चे विश्वास का, अपने सच्चे प्रेम का परमेश्वर के सामने प्रमाण देते हैं। हालेलुया। कि परमेश्वर मेरे जीवन की पीड़ा, मेरी परीक्षा, मेरे दुखों से भी महत्वपूर्ण तू है मेरे लिए। हालेलुया। हम अपने आप से पूछ सकते हैं, क्या मेरा रवैया ऐसा होता है? जब परीक्षाएं हमारे जीवन में आती हैं, वो ऐसे ही नहीं आती, उनका एक मकसद होता है, उद्देश्य होता है उनका। हालेलुया। परमेश्वर जो हमसे प्यार करता है, वो हमारे जीवनों में परीक्षाएं आने देता है। हाँ, आने देता है। क्यों? क्योंकि उसके पीछे एक बहुत बड़ा मकसद है, एक रहस्य है। वो क्या है, आगे हम देखेंगे। हालेलुया। क्योंकि हमारे जीवनों में, हमारे जीवन की परीक्षाएं हमें धीरज प्रदान करती है। उद्देश्य क्या है इसके पीछे? हमारे जीवन में जो परीक्षाएं आती हैं, वो हमारे जीवन में धीरज प्रदान करती हैं। क्या प्रदान करती हैं? हालेलुया। पद तीन पढ़िए।
यह जानते हुए कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। हालेलुया। परीक्षाएँ हैं, क्यों हैं? इनका एक मकसद है। मकसद क्या है? परमेश्वर हमें धीरजवंत बनाना चाहता है, परमेश्वर हमें सहनशील बनाना चाहता है। हालेलुया। परमेश्वर ने इब्राहिम को वाचा बांधी कि मैं तुम्हें संतान दूँगा, तुम्हारी संतान रेत की कणों के समान होंगी, आसमान में तारों को देख, क्या तू इन्हें गिन सकता है? तेरी संतान इनके जैसी होगी, इनके समान होगी, इतनी तेरी संतान होगी। लेकिन धीरज नहीं था। क्या किया? धीरज नहीं था। परमेश्वर ने कहा मैं करूँगा, मैं तुम्हें संतान दूँगा, लेकिन धीरज नहीं था। हाजिरा को अपने, आ, हाजिरा के द्वारा उसने संतान को उत्पन्न कर लिया और उस एक कारण, उस वजह से उसे अपने घर में, अपने परिवार में बड़े दुख का सामना करना पड़ा। जब हमारे जीवन में धीरज नहीं होता है, हम कई बार ऐसे फैसले ले लेते हैं, हमारे जीवन में दुख को लेकर आते हैं, जो हमारे जीवनों में दुख का कारण बन जाते हैं, पीड़ा का कारण बन जाते हैं। होता है कि नहीं ऐसा? परमेश्वर हमारे जीवनों में परीक्षाएँ आने देता है। उसका कारण यह है कि परमेश्वर हमें धीरजवंत बनाना चाहता है। हमें धीरज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम प्रार्थनाएँ करते हैं, हमें लगता है कि आज, आज मैंने प्रार्थना की, आज ही मुझे मिल जाए। परमेश्वर चाहता है कि हम धीरजवंत बने, हम सही समय का इंतजार करने वाले बने, हम सही मौके का इंतजार करने वाले बने। हमें धीरजवंत बनना है। इसीलिए परमेश्वर हमारे जीवनों में परीक्षाओं को आने देता है। हमारे जीवन में आने वाले दुखों को, पीड़ाओं को एक दुख के रूप में हम हमेशा देखते हैं, लेकिन याद रखिए वो हमारे जीवन में आशीष का कारण बनती हैं। हालेलुया। पद चार में क्या लिखा हुआ है? पर धीरज को अपना कार्य करने दो कि तुम पूर्ण तथा सिद्ध हो जाओ, जिससे कि तुम में किसी बात की कमी ना रहे। हालेलुया। धीरज को अपने जीवन में काम करने दो, कार्य करने दो, जिससे क्या हो जाए तुम, कि तुम पूर्ण तथा सिद्ध हो जाओ। हमारे जीवनों में परीक्षाएँ आती हैं ताकि हम सिद्ध हो जाएँ। हालेलुया। याकूब अपनी पूरी पत्री में सात बार इस सिद्ध शब्द का इस्तेमाल करता है, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है हमारे लिए। हमारे जीवनों में परीक्षाएँ क्यों आती हैं? ताकि हम सिद्ध बनते जाएँ। परमेश्वर हमारे जीवनों में इन परीक्षाओं के द्वारा इस रीति से काम कर रहा है कि हम धीरे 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 उसके स्वरूप में ढलते चले जाएँ।
हालेलुया। हम उसके स्वरूप में ढलते चले जाएँ। याद रखिए, जब हम परीक्षाओं का सामना करते हैं, जब हम उसमें खड़े रहते हैं, हम प्रभु में बने रहते हैं, हम प्रभु पर भरोसा करके चलते रहते हैं, हालेलुया, अभी हम आनंद के साथ उसे पार कर सकते हैं। और जब हम आनंद के साथ उसे पार कर जाते हैं, हालेलुया, आप देखिएगा आपके जीवन में एक परिवर्तन जरूर आया है। हालेलुया। जब आपके जीवन में परीक्षाएँ आती हैं, आपको बदलने के लिए आती हैं। आपके जीवन में परीक्षाएँ जब आती हैं, आपको अनुशासित करने के लिए आती हैं। आपके जीवन में जब परीक्षाएँ आती हैं, आपके अंदर एक नएपन को लाने के लिए आती हैं। हालेलुया। और अभी कभी आप देखना, जब आप एक बहुत बड़े दुख से होकर गुजरते हैं, आपके जीवन में जरूर कोई ना कोई बदलाव आया होगा। या तो आप खुदा पर भरोसा करना सीख गए हो, हालेलुया, आपकी प्रार्थनाओं में बदलाव आ गया होगा, आप प्रार्थनाएँ बड़े आनंद के साथ, विश्वास के साथ करते हैं। हालेलुया। आप परमेश्वर के ऊपर संपूर्ण रीति से निर्भर हो जाते हैं, जो कि हम पहले नहीं थे। हालेलुया। इस प्रकार का प्रतिफल परीक्षाओं में बने रहने के द्वारा हमारे जीवन में हम देख सकते हैं। हालेलुया। आगे बढ़ते हैं। हमारी प्रार्थनाएँ कभी ये ना हो कि प्रभु इस परीक्षा से मेरे जीवन से हटा दे, नुकसान है आपका। हमारी प्रार्थना ये होनी चाहिए, परमेश्वर मुझे इस परीक्षा का सामना करने के लिए, इस परीक्षा के बीच में खड़े रहने की सामर्थ प्रभु मुझे दे। हालेलुया। मैं पहले ही बता चुका हूं कि बाइबल साफ साफ बताती है, परीक्षाएँ आएँगी, आपकी प्रार्थनाएँ ये होने चाहिए, प्रभु मेरे जीवन में जो ये परीक्षा है, ये जो कठिन समय है, इसमें खड़े रहने की सामर्थ मुझे दीजिए। हालेलुया। ये हमारी प्रार्थना हो। लेकिन हमारे जीवन में आने वाली परीक्षाओं को क्या हम इस दृष्टिकोण से देख सकते हैं कि वो हमारे लिए फायदे की बात है? क्या आप उन परीक्षाओं को इस प्रकार अपने जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं कि हम सिद्ध होते जाएँ, परिपक्व होते जाएँ, आनंद से उन्हें पार करते जाएँ? खुद की सामर्थ्य से कर सकते हैं? क्या हम खुद की सामर्थ्य से ये कर सकते हैं? हम खुद की सामर्थ्य से ये नहीं कर सकते, खुद की बुद्धि से भी हम ये नहीं कर सकते। हालेलुया। हमें क्या चाहिए कि हम अपने जीवन में आने वाली परीक्षाओं का को हम एक इस नजरिए से देखें कि वो हमारे लिए लाभ की बात है, कि वो हमारे जीवन में आशीष का कारण है। इस प्रकार के दृष्टिकोण को अपनाने के लिए हमें क्या, क्या चाहिए?
बताइए, आगे पढ़ते हैं, पद पांच में क्या लिखा हुआ है? पर यदि तुम में से किसी को बुद्धि की घटी हो तो परमेश्वर से मांगे, जो बिना उलाहना दिए सबको उदारता से देता है और उसको दी जाएगी। हालेलुया। हम अपनी बुद्धि से ना तो उन परीक्षाओं को पहचान पाएंगे, समझ पाएंगे, ना हम उन परीक्षाओं का सामना कर पाएंगे, ना ही हम खड़े रहकर उनको एक अपने लाभ की बात समझ पाएंगे, अपनी बुद्धि से नहीं कर पाएंगे। हालेलुया। हमें परमेश्वर की बुद्धि चाहिए। किसकी बुद्धि चाहिए? हमें प्रभु यीशु मसीह की बुद्धि चाहिए। यहां पर याकूब बताता है कि तुम इस प्रकार अपने जीवन में इस प्रकार के रवैये को अपना पाओगे, अपनी बुद्धि के द्वारा नहीं, क्योंकि तुम्हारी बुद्धि सीमित है। हमारी बुद्धि क्या है? सीमित है। हमें उस बुद्धि की जरूरत है जो परमेश्वर के पास है। इसलिए पद पांच में वो कहता है, पर यदि तुम में से किसी को बुद्धि की घटी हो, वो परमेश्वर से मांगे, परमेश्वर बिना उलाहना दिए सबको उदारता से देता है। हालेलुया। हमें अपने जीवन की परीक्षाओं को लाभ की दृष्टि से देखने के लिए, समझने के लिए, खड़े रहने के लिए परमेश्वर की बुद्धि चाहिए। और परमेश्वर की बुद्धि हमको हमें मांगना है। और याकूब कहता है, जब तुम उससे मांगोगे वो तुम्हें बिना उलाहना दिए, बिना सवाल किए दे देगा। कैसे दे देगा? उदारता के साथ दे देगा। हालेलुया। भरपूरी के साथ दे देगा। हालेलुया। छह में लिखा है, पर विश्वास से मांगे और कुछ संदेह ना करे, क्योंकि संदेह करने वाला समुद्र की लहरें के समान है जो हवा से बहती और उछलती है। ऐसा मनुष्य यह न समझे कि मुझे प्रभु से कुछ मिलेगा। वह व्यक्ति दुचिता है और अपनी सारी बातों में चंचल है। हमें बुद्धि मांगनी है, परमेश्वर देने के लिए तैयार है, लेकिन विश्वास के साथ मांगिए। हमें मांगना है लेकिन मांगना है लेकिन हमें मांगना है लेकिन विश्वास के साथ। हालेलुया। इन चार बातों को हम अपने जीवन में देखें, अपने आप को हमें आ, इन बातों के बारे में जागरूक करना है। हमने आज जो सीखी वो यही है कि हमारे जीवनों में परीक्षाएं जरूर आएंगी। ये लोग जो थे परीक्षाओं से होकर गुजर रहे थे और इनको याकूब बताता है ये सच्चाई है, परीक्षाएं आएंगी, लेकिन याद रखिए परमेश्वर तुम्हारे साथ है, परमेश्वर हमारे साथ है। हालेलुया। हमारे जीवनों में परीक्षाएं आएंगी, हमें परीक्षाओं को आनंद से पार करना है। हमारे जीवन की परीक्षाएं हमें धीरज प्रदान करती हैं, परीक्षाएं हमें सिद्ध बनाती हैं, हमें परिपक्व बनाती हैं। हालेलुया। अगर हमें परिपक्व बनना है तो हमें परीक्षाओं से होकर जाना जरूरी है। हालेलुया।
कच्चा सोना जो होता है उसमें वो चमक नहीं होती जो एक आग से ताए हुए सोने में होती है। उस सोने को एक सही रूप देने के लिए उसको कई बार आग में ताया जाता है, फिर उसकी असली चमक निकल कर आती है। हालेलुया। उसी प्रकार परीक्षाएं हमारे जीवन को चमकाती हैं। हालेलुया। और हमारे जीवन में हम परमेश्वर की आशीषों को देख पाते हैं, हम परिपक्व हम सिद्ध हो जाते हैं। आइए अपनी जगह पे हम खड़े हो जाएंगे।